जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AVTAR STUDY 7054 में। मैं पाल प्रवीण। आज के वीडियो में बात करेंगे महत्वपूर्ण नियुक्तियां 2022 का महत्वपूर्ण टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए। इस वीडियो के माध्यम से सभी 2022 से जुड़ी महत्वपूर्ण नियुक्तियों की चर्चा करेंगे। इस वीडियो के माध्यम से टॉप 40 प्रश्न कवर करेंगे। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उसके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो आइए साथियों, शुरुआत करते हैं आज की शानदार क्लास के साथ। आज का पहला प्रश्न है, भारत देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग इस प्रश्न को स्टार बना करके नोट करेंगे। भारत देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है option number C, Draupadi Murmu. Bharat की, ठीक है, भारत की नई राष्ट्रपति नियुक्त की गई हैं, आपने याद रखना है। इनके क्रम की अगर बात करना चाहती हूँ तो इनका क्रम 15वें नंबर की राष्ट्रपति हैं। इस पॉइंट को आपने नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। भारत की पहली आदिवासी आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं, इसको भी आपने नोट करना है, ठीक है। और भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं, इस पॉइंट को आप नोट करेंगे। अगला पॉइंट है, द्रौपदी मुर्मू 25 जुलाई 2022 से, ठीक है, द्रौपदी मुर्मू 25 जुलाई 2022 से भारत की 15वीं और वर्तमान राष्ट्रपति हैं। वह भारतीय जनता पार्टी की सदस्य हैं। वह आदिवासी समुदाय से संबंधित पहली व्यक्ति हैं और राष्ट्रपति पद संभालने वाली पहली प्रतिभा पाटिल के बाद दूसरी महिला भी है। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। पहली राष्ट्रपति की अगर बात करना चाहती हूँ तो पहली राष्ट्रपति प्रतिभा देवी पाटिल हो जाती हैं और उसके बाद दूसरी जो राष्ट्रपति हैं इनका नाम है द्रौपदी मुर्मू, आपने इसको नोट करना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, भारत देश के नए उपराष्ट्रपति कौन बने? ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टार बनाएंगे सभी लोग। भारत देश के नए उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? पीयूष गोयल, ओम बिरला, अधीर रंजन चौधरी या फिर जगदीप धनखड़। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राइट आंसर ऑप्शन का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, जगदीप धनखड़ भारत के नए उपराष्ट्रपति बने हैं। इस पॉइंट को आपने नोट करना है। इनके क्रम की बात करें तो इनके साथियों 14वें नंबर का क्रम है, आपने इसको नोट करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। साथियों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगला ऑप्शन है, यहाँ से जुड़े महत्वपूर्ण पॉइंट कवर कर लेते हैं। जगदीप धनखड़, इनका जन्म हुआ था साथियों 18 मई 1951 को इनका जन्म हुआ। एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो भारत की निर्वाचित चौदहवें उपराष्ट्रपति हैं। उन्होंने पश्चिम बंगाल के राज्यपाल के रूप में कार्य किया। वह भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं। उन्होंने चंद्रशेखर मंत्रालय में संसदीय मामलों के राज्य मंत्री के रूप में कार्य किया। उन्होंने 2022 का चुनाव चौहत्तर पॉइंट थ्री सेवन प्रतिशत वोटों के साथ जीता था। आपने इसको नोट करना है।
अगला ऑप्शन है, न्यायमूर्ति एन वी रमना के बाद देश के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार बना लेंगे सभी लोग। न्यायमूर्ति एन वी रमना के बाद देश के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? एन वी रमना, उदय उमेश ललित, तुषार मेहता, आदर्श कुमार गोयल। इस प्रश्न का राइट आंसर है साथियों option number B, Uday Umesh Lalit. इस प्रश्न का राइट आंसर है यू यू ललित भी इनको बोलते हैं। इनका क्रम है साथियों उनचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश के रूप में इनको नियुक्त किया गया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर कर लेते हैं यहाँ से। जस्टिस उदय उमेश ललित 27 अगस्त को देश के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ इन्होंने ली है। वो दो महीने दो हफ्ते यानी कुल पचहत्तर दिन तक सुप्रीम कोर्ट की अगुवाई करेंगे। जस्टिस यू यू ललित 9 नवंबर को रिटायर होंगे। इसके बाद देश के पचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ पद संभालेंगे। इस पॉइंट को अपने नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। जस्टिस चंद्रचूड़ चंद्रचूड़ ठीक दो साल यानी 10 नवंबर 2025 तक इस पद पर रहेंगे। वर्तमान में जस्टिस चंद्रचूड़ भारत के न्यायाधीश है, आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, राज्यसभा के नए सभापति कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार बना लेंगे सभी लोग। राज्यसभा के नए सभापति कौन बने हैं? सही आंसर है साथियों इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, जगदीप धनखड़ भारत के यानी राज्यसभा के नए सभापति बने हैं, आपने इसको नोट करना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करते हैं यहाँ से। जगदीप धनखड़ 11 अगस्त गुरुवार को राष्ट्रपति पद की शपथ लेकर कार्यभार इन्होंने संभाला था। देश का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सब पदेन सभापति होता है, आपने इसको नोट करना है। जो देश का उपराष्ट्रपति होता है साथियों वह राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। अगला ऑप्शन है, वर्तमान समय में नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? राजीव कुमार, प्रमोद चंद्र मोदी, मल्लिकार्जुन खड़गे या फिर पीयूष गोयल। क्वेश्चन नंबर पाँच है और प्रश्न का साथियों राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, राजीव कुमार। राजीव कुमार इस प्रश्न का राइट आंसर है। इनके क्रम की बात करें साथियों तो इनका क्रम 25वें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करते हैं। भारतीय मुख्य चुनाव आयुक्त भारतीय चुनाव आयोग का प्रमुख होता है, ठीक है, प्रमुख होता है और भारत में स्वतंत्रता एवं निष्पक्ष रूप से राष्ट्र और राज्य के चुनाव करवाने का उत्तरदायी होता है। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। वर्तमान में भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार हैं एवं अन्य दो निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार और अनूप चंद्र पांडे हैं। इसको आपने नोट करना है।
अगला ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के गवर्नर कौन है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के गवर्नर कौन है? क्वेश्चन नंबर छः है और इस प्रश्न का राइट आंसर है option number B Shaktikanta Das. इनके क्रम की बात करें चाहते हो तो इनका पच्चीसवें नंबर का क्रम है, आपने इसको नोट करना है, ठीक है। पच्चीसवें नंबर का क्रम है। क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको स्टार बना करके नोट करेंगे। इस वीडियो के माध्यम से 40 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो को पूरा जरूर देखें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, भारतीय reserve bank of India Bharat का केंद्रीय बैंक है। यह भारत के सभी बैंकों का संचालक है। रिजर्व बैंक भारत की अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करता है। अगला ऑप्शन है उपचुनाव आयुक्त कौन बने हैं? ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नए उपचुनाव आयुक्त कौन बने हैं? आर के गुप्ता, गिरीश चंद्र मुर्मू, सोनाली सिंह या फिर B R Chaudhary. Question number सात का राइट आंसर है option number A R K Gupta नए उपचुनाव आयुक्त बने हैं। आपने इसको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। स्टार स्टार बना लेंगे सभी लोग और वीडियो को भी शेयर करेंगे। अगला ऑप्शन है नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग कौन बने हैं? कैग के नए महालेखा परीक्षक कौन बने हैं आपको बताना है साथियों। इस प्रश्न का राइट आंसर है option number B Girish Chandra Murmu. इनके क्रम की बात करें तो साथियों इनका क्रम है चौदहवें नंबर के नए महालेखा परीक्षक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। अगला ऑप्शन है वर्तमान समय में देश के सर्वोच्च सेनापति कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वर्तमान समय में देश के सर्वोच्च सेनापति कौन है? स्टार बनाएंगे सभी लोग। तो देश के सर्वोच्च सेनापति कौन हो जाते हैं वर्तमान समय में? क्वेश्चन नंबर नौ है, राइट आंसर है साथियों इस प्रश्न का option number D Draupadi Murmu इस प्रश्न का राइट आंसर है। आप सभी लोग इसको स्टार बना करके नोट कर लीजिएगा। अगला ऑप्शन है नए थल सेना अध्यक्ष कौन बने? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नए थल सेना अध्यक्ष कौन बने? स्टार बनाएंगे सभी लोग क्योंकि प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो नए थल सेना अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए मनोज पांडे। और इनके क्रम की बात करना चाहते हो तो इनका क्रम हो जाता है उनतीसवें नंबर का क्रम, आपने इसको नोट करना, ठीक है, उनतीसवें नंबर का इनका क्रम है। भारत के नए सलाहकार कौन बने यानी प्रधानमंत्री के नए सलाहकार कौन बने हैं आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रधानमंत्री के नए सलाहकार कौन बने हैं? राइट आंसर है option number C Tarun Kapoor, ठीक है, तरुण कपूर प्रधानमंत्री के नए सलाहकार के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग स्टार बना करके नोट करेंगे। अगला ऑप्शन है वर्तमान समय में नए विदेश सचिव कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर बारह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विदेश सचिव कौन बने हैं वर्तमान समय में? क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर है option number B Vinay Mohan Kwatra. वर्तमान समय में नए विदेश सचिव के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं?
जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ सभी लोग वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? राइट आंसर है option number B Anant Nageswaran. ठीक है, अगर अनंत नागेश्वरन ये नए मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको नोट करके चलेंगे। भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर चौदह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने हैं? राइट आंसर इस प्रश्न का option number D Ajay Kumar Sood. ठीक है, अजय कुमार सूद भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार बने हैं। आपने इसको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, वर्तमान समय में इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी के नए निदेशक कौन बने हैं? वर्तमान समय में इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी आईबी के निदेशक कौन बने हैं? राइट आंसर है इस प्रश्न का option number B Tapan Kumar Deka. ठीक है, तपन कुमार डेका वर्तमान समय में आईबी के नए निदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। अगला ऑप्शन है, वर्तमान समय में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के यानी रॉ के नए प्रमुख कौन बने हैं? आपको बताना है साथियों, क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर, रॉ के नए प्रमुख कौन बने हैं? राइट आंसर है इसका option number A Samant Kumar Goyal. ठीक है, सामंत कुमार गोयल वर्तमान समय में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी रॉ के नए प्रमुख के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। अगला ऑप्शन है साथियों, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आपको बताना है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। और क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर है option number C Dinkar Gupta. इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है option number C Dinkar Gupta. अगला ऑप्शन है, सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? यानी एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है option number D S L Thaosen. इस प्रश्न का राइट आंसर है एस एल थाओसेन एसएसबी के नए महानिदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। सभी लोग इस प्रश्न पर स्टार बना करके नोट करेंगे क्योंकि प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला ऑप्शन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सी I S F के नए महानिदेशक कौन बने हैं? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सी I S F के नए महानिदेशक कौन बने हैं? राइट आंसर इस प्रश्न का option number B Sheelvardhan Singh. इस प्रश्न का राइट आंसर है शीलवर्धन सिंह सी I S F के नए महानिदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। रेलवे सुरक्षा बल, नहीं, रेलवे सुरक्षा बल सेवा, ठीक है, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी आर पी एस एफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? आर पी एस एफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं?
राइट आंसर है option number B Sanjay Chandra. ठीक है, संजय चंद्र इस प्रश्न का राइट आंसर है, आपने इसको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, सभी लोग स्टार बनाएंगे। नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? नीति आयोग के अध्यक्ष की बात करें तो नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं खुद प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। इसके सीईओ की बात करें साथियों तो इसका सीईओ हो जाते हैं परमेश्वर अय्यर। इस प्रश्न का राइट आंसर है। वर्तमान समय में नीति आयोग के जो सीईओ हैं परमेश्वर अय्यर, आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? राइट आंसर है option number B doctor Manoj Soni. इस प्रश्न का राइट आंसर है। वर्तमान समय में यूपीएससी के नए अध्यक्ष डॉक्टर मनोज सोनी है, आपने इसको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ कौन बने हैं? सभी लोग स्टार बना लेंगे। और रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ कौन बने हैं? राइट आंसर है option number D Vinay Kumar Tripathi. वर्तमान समय में रेलवे बोर्ड के नए सीईओ के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। 2022 से जुड़ी महत्वपूर्ण नियुक्तियां इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। लगभग 40 क्वेश्चन कवर करने हैं इस वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से, तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा जरूर देखें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगला ऑप्शन है भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सेबी के नए अध्यक्ष की बात करना चाहते हो तो सेबी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? राइट आंसर इस प्रश्न का option number D Madhabi Puri Buch इस प्रश्न का राइट आंसर है। ठीक है, option number D Madhabi Puri Buch SEBI के नए अध्यक्ष के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर 25 है नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है साथियों option number B Zulfikar Hasan. इस प्रश्न का राइट आंसर है option number B Zulfikar Hasan. अगला ऑप्शन है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आप सभी को इस प्रश्न का राइट आंसर देना है। ठीक है, सीबीडीटी के नए अध्यक्ष, तो इस प्रश्न का राइट आंसर है option number A Nitin Gupta. इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है, आपने इसको याद रखना है, नितिन गुप्ता। अगला ऑप्शन है भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने हैं? भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर 27 बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, सभी लोग इस पर स्टार बनाएंगे और इस प्रश्न का राइट आंसर जाता है option number C Saurabh Garg. ठीक है, इस प्रश्न का राइट आंसर है सौरभ गर्ग भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी यूआईडीएआई के नए सीईओ बने हैं।
अगला ऑप्शन है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी एचपीसीएल के नए निदेशक कौन बने हैं? वर्तमान समय में एचपीसीएल के नए निदेशक कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन नंबर 28। और साथियों इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वह क्या हो जाता है? ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, इस प्रश्न का राइट आंसर है option number A, Pushp Kumar Joshi. Pushp Kumar Joshi वर्तमान समय में एचपीसीएल के नए निदेशक बने हैं। अगला ऑप्शन है साथियों भारतीय पर्यटक विकास निगम यानी आईटीडीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आईटीडीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? भारतीय पर्यटन विकास विभाग निगम। तो इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी संबित पात्रा इस प्रश्न का राइट आंसर है, आपने इसको नोट करना है, संबित पात्रा। अगला ऑप्शन है ऑल इंडिया लिमिटेड ऑयल के नए निदेशक कौन बने हैं? ऑल इंडिया लिमिटेड ऑयल के नए निदेशक कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर 30 बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, रंजीत रथ इस प्रश्न का राइट आंसर है, रंजीत रथ। आपने इसको स्टार बना करके नोट करना है। अगला ऑप्शन है राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के नए निदेशक कौन बने हैं? राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के नए निदेशक कौन बने हैं? अतुल भट्ट, विजय संपाला, अरुण कुमार मिश्रा या फिर प्रियंका कानूनगो। राइट आंसर है इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, अतुल भट्ट इस प्रश्न का राइट आंसर है, आपने इसको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है ग्रामीण विद्युतीकरण निगम के नए निदेशक कौन बने हैं? ग्रामीण विद्युतीकरण निगम के नए निदेशक कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर 32 और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर क्या होगा? सभी लोग कमेंट करेंगे जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 32 है, राइट आंसर इस प्रश्न का option number B Vivek Kumar Devgan, ठीक है, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? विवेक कुमार देवगन, ठीक है, आरईसी के नए निदेशक के बने हैं। इस पॉइंट को आपने नोट करना है, यानी ग्रामीण विद्युतीकरण निगम के नए निदेशक बने हैं। अगला ऑप्शन है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूसीजी यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार बना लेंगे सभी लोग। और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, ठीक, एम जगदीश कुमार इस प्रश्न का राइट आंसर है, आपने इसको नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के कुलपति कौन बने हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय यानी जेएनयू के कुलपति कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर 34 है और इस प्रश्न का राइट आंसर है option number B Santi Shri Dhulipudi Pandit इस प्रश्न का राइट आंसर है। और इनके क्रम की बात करें तो इनका क्रम है 13वें नंबर का इनका क्रम है, आपने इसको नोट करना है।
अगला ऑप्शन है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? निधि छिब्बर, सोमा मंडल, संदीप के गुप्ता, सी का श्रीकांत माधव वैद्य। तो इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, निधि छब्बर इस प्रश्न का राइट आंसर है, इसको आपने नोट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है, भारतीय प्रसार के नए सीईओ कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर 36 है और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, मयंक कुमार अग्रवाल वर्तमान समय में भारतीय प्रसार के नए सीईओ हैं, आपको इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर सैंतीस है और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है option number A, Mohit Jain इस प्रश्न का राइट आंसर है, आपने इसको नोट करना है, मोहित जैन इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला ऑप्शन है, इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसरो के नए अध्यक्ष आपको बताना है, तो इसरो इसरो है, इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option number B, S Somanath, ठीक है। इनके क्रम की बात करें तो इनका जो क्रम है साथियों दसवें नंबर के बने हैं, आपने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है option number C, G Satish Reddy, आपने इसको नोट करना है, जी सतीश रेड्डी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? क्वेश्चन नंबर 40 है और आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न है, तो आप सभी लोग इस प्रश्न का आंसर कमेंट करें। राइट आंसर इस प्रश्न का option number B, doctor Unni Krishnan Iyer, ठीक है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया। इस वीडियो के माध्यम से 40 महत्वपूर्ण प्रश्न कवर किए हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उसके लिए आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।